सभी स्टूडेंट है, आप सभी स्टूडेंट को इस वक्त की सबसे बड़ी बिग ब्रेकिंग न्यूज़ जो अपडेट देना चाहता हूँ कि छत्तीसगढ़ में जो है अंठावन प्रतिशत आरक्षण को लेकर सबसे बड़ी खबर आप सभी स्टूडेंट के लिए निकल कर आया और अंठावन प्रतिशत आरक्षण को लेकर आप सभी स्टूडेंट के बीच में जो है एक लेटेस्ट अपडेट जो है खुशखबरी निकल कर आया है। और वो क्या खुशखबरी है, कौन सा अपडेट है, आपको मैं बताना चाहता हूँ कि छत्तीसगढ़ में जो है अब जो है बहत्तर प्रतिशत आरक्षण को लगा है सबसे बड़ा झटका, पचास प्रतिशत तक ही होगा आरक्षण। जी हाँ, पहले दो वर्ष 2012 में पचास प्रतिशत से बढ़ा के अंठावन प्रतिशत किया गया था, जिसे 2019 में अंठावन प्रतिशत से बहत्तर प्रतिशत तक हो गया है। तो बिलासपुर हाई कोर्ट ने कहा है कि छत्तीसगढ़ में जो है बहत्तर प्रतिशत आरक्षण अब नहीं होगा, सिर्फ पचास प्रतिशत आरक्षण ही होगा। और शिक्षा विभाग में अब जितने भी, चाहे मेडिकल कॉलेज में एडमिशन की बात हो या फिर किसी भी भर्ती में चयन सिलेक्शन प्रोसीजर की या फिर नियुक्ति की बात हो, उन सभी में जो है सिर्फ पचास प्रतिशत आरक्षण ही लागू होगा, पचास प्रतिशत से ज़्यादा आरक्षण लागू नहीं होगा। लेकिन आपको बताना चाहता हूँ कि वर्तमान के भी कांग्रेस सरकार माननीय श्री मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के द्वारा इसके लिए चिंता जताई गई है और उन्होंने कहा है कि इसे हम हाई सुप्रीम कोर्ट में पेश करेंगे और सुप्रीम कोर्ट का फैसला आएगा जो बेहतर होगा, जिससे आने वाले समय में ऐसा हो सकता है कि छत्तीसगढ़ में जो है अब एसटी कैटेगरी वाले स्टूडेंट को बत्तीस प्रतिशत आरक्षण मिलेगा, एससी कैटेगरी वाले स्टूडेंट को सोलह प्रतिशत, ओबीसी कैटेगरी वाले स्टूडेंट को चौदह प्रतिशत आरक्षण का लाभ जो है मिलेगा। इसी तरह से कुछ फार्मूला आपका जो है आरक्षण को लेकर जो है बन सकता है। तो आप सभी स्टूडेंट के लिए बहुत अच्छी अपडेट है, क्योंकि आरक्षण की वजह से ही किसी भी गवर्नमेंट जॉब में हो जिसमें आपका सिलेक्शन होना हो या कॉलेज में सीट अलॉटमेंट हो, ये सब कुछ आपके आरक्षण की वजह से ही होता है। अगर आरक्षण आपको कम मिले तो आपका सिलेक्शन जो होने वाला रहेगा वो भी आपका नहीं होता। तो 19 सितंबर को आरक्षण को लेकर जो है नियम आ गए हैं, जिसके हिसाब से अब क्या होगा कि जितने भी भर्तियां होनी हैं, चाहे आपके बताना चाहता हूँ अभी सी जी पी एस सी का आप सी जी पी एस सी में प्यून भर्ती होना था और उसका जो है मॉडल आंसर आ गया है, लेकिन उसका जो है रिज़ल्ट अभी नहीं आया। रिज़ल्ट है और फाइनल जो चयन सूची, चयन प्रक्रिया वाली सूची नहीं आया। लेकिन जब चयन प्रक्रिया सूची जो है बनाए बनाया जाएगा सिलेक्शन प्रोसीजर का, उसमें सिर्फ पचास प्रतिशत आरक्षण के हिसाब से जो है सिलेक्शन प्रोसीजर चयन सूची बनाया जाएगा। तो इसमें इक्यानवे पोस्ट है और इक्यानवे पोस्ट के लिए दो लाख पच्चीस हज़ार फॉर्म। तो इससे क्या होगा, जिनका सिलेक्शन होने वाला था उनका नहीं होगा, क्योंकि पहले जो है बहत्तर प्रतिशत जो है आरक्षण था, लेकिन अब सीधा सीधा जो है पचास प्रतिशत हो गया, यानी कि बाईस प्रतिशत आरक्षण जो है सीधा सीधा हाई कोर्ट के द्वारा जो है कम कर दिया गया है। तो इससे क्या होगा, जिनको आरक्षण का लाभ ज़्यादा मिलता था उनको उतना बेनिफिट जो है अब नहीं मिल पाएगा। तो ऐसे में बहुत सारी चुनौती का सामना आप लोगों को जो है करना पड़ सकता है।
इसी तरह से आपके जो है छत्तीसगढ़ में सी जी टेट का भी मॉडल आंसर आ चुका है, लेकिन अभी इसका रिज़ल्ट आना बाकी है। रिज़ल्ट के बाद जो है एक लिस्ट जारी किया जाएगा कि छत्तीसगढ़ में जो है किनका जो है सी जी टेट एग्ज़ाम जो है क्वालिफाई हुआ। आप अपना लिस्ट भी चेक करके देख सकते हैं। वैसे भी सी जी टेट में जो है क्वालिफाई मार्क्स जो है एस सी, एस टी और ओ बी सी कैटेगरी वाले स्टूडेंट का सिर्फ क्वालिफाई मार्क्स जो है पचास प्रतिशत था। वहीं जनरल कैटेगरी वाले स्टूडेंट का क्वालिफाई मार्क्स साठ प्रतिशत था। तो यदि आप एस सी, एस टी और ओ बी सी कैटेगरी वाले स्टूडेंट हैं तो पचहत्तर नंबर में आसानी से क्वालिफाई था और जनरल कैटेगरी वाले स्टूडेंट का नब्बे नंबर पर। इसी तरह से तो अब आने वाले समय में जो है जितने भी गवर्नमेंट जॉब वैकेंसीज आप लोगों के लिए निकलेगा उन सभी में आरक्षण सिर्फ और सिर्फ पचास प्रतिशत ही होगा। पचास प्रतिशत से ज़्यादा आरक्षण किसी को भी देना जो है अब संभव नहीं है। और हाई कोर्ट का तो साफ कहना है कि पचास प्रतिशत से ज़्यादा आरक्षण आप किसी को दे नहीं सकते और अंठावन प्रतिशत आरक्षण जो है असंवैधानिक है। तो माननीय श्री मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के द्वारा अच्छा काम जो है किया जा रहा था। उन्होंने जो है हाई कोर्ट में भी जब ये निर्णय आया कि पचास प्रतिशत से ज़्यादा आरक्षण असंवैधानिक है तो उन्होंने अपना एक वकील भी लगाया था, लेकिन हाई कोर्ट के जज का आ, मानना था कि आपका ये मामला नहीं है, यह मामला वर्ष 2022 के अंठावन प्रतिशत के आरक्षण को लेकर मामला है, इसलिए आप जो है कुछ नहीं कर सकते। लेकिन सुप्रीम कोर्ट में जो है इस फैसले को, हाई कोर्ट के फैसले को जो है चुनौती दिया गया है। तो इससे अब आपके आने वाले समय में जब सुप्रीम कोर्ट से सुनवाई होगा उसके बाद आप लोगों को इन सभी का आरक्षण का लाभ आप सभी को मिल सकेगा। तो आने वाले समय में आप सभी स्टूडेंट के लिए जो है बहुत बड़ी अच्छी जो है अपडेट खुशखबरी निकल कर आ सकता है। तो बस आप लोग कंटिन्यू मेहनत करते रहिए। और अब जो है छत्तीसगढ़ में जो बहत्तर प्रतिशत आरक्षण था अब वो सीधा सीधा जो है पचास प्रतिशत आरक्षण हो गया है, क्योंकि ये नियम आपका उन्नीस सितंबर से लागू हुआ है। अब छत्तीसगढ़ में जितने भी गवर्नमेंट जॉब वैकेंसीज भर्तियां हो गई उन सभी पर सिर्फ पचास प्रतिशत आरक्षण आरक्षण पचास प्रतिशत आरक्षण ही लागू होगा। पचास प्रतिशत से ज़्यादा आरक्षण बिल्कुल ही असंवैधानिक है और असंवैधानिक करार जो है हाई कोर्ट के द्वारा भी दिया जा चुका है। और आपने आपके जो है छत्तीसगढ़ में आने वाली वैकेंसीज भर्तियों की बात करें तो अभी रिसेंट में ही आपका जो है छः नवंबर को आपका जो है एसआई भर्ती का जो है एग्ज़ाम्स होने वाला है। तो आप जो है एसआई भर्ती परीक्षा एग्ज़ाम्स की जो है तैयारी कर सकते हैं।
बहुत ही कम समय आप लोगों के पास, लगभग 20 दिनों का ही समय आप लोगों के पास बचा है। तो इन 20 दिनों में जो है एग्ज़ाम्स की तैयारी अच्छे से कीजिए ताकि आपका सिलेक्शन जो है हो जाए और आप जो है छत्तीसगढ़ में एसआई सब इंस्पेक्टर, सूबेदार, प्लाटून कमांडर, उप निरीक्षक जो है बन सकते हैं। मेहनत करते रहिए, आपका सिलेक्शन जो है अवश्य रूप से देखने को मिलेगा। यदि आप सोचेंगे कि मैं मेहनत नहीं करूँगा और मेरा सिलेक्शन होगा तो ऐसा होने वाला नहीं है। आप कंटिन्यू मेहनत कीजिए, आपका मेहनत और ज्ञान कभी भी व्यर्थ नहीं होगा। बस कंसिस्टेंसी, रेगुलरिटी, रेगुलर जो है रेगुलर बेस पर जो है पढ़ाई कीजिए। जब आप रेगुलरिटी मेंटेन करके पढ़ाई करेंगे, डेली रेगुलर पढ़ाई करेंगे तो उसका बेनिफिट्स आप लोगों को देखने को मिलेगा और आपका सिलेक्शन जो है अवश्य रूप से होगा। तो छत्तीसगढ़ में जो है अंठावन प्रतिशत आरक्षण को लेकर जो है सबसे बड़ी अपडेट आया है और ये आरक्षण आपका बढ़कर जो है सिक्सटी टू बासठ प्रतिशत हो सकता है, अंठावन प्रतिशत से बासठ प्रतिशत। लेकिन अभी जितने भी भर्तियाँ होनी है उन सभी में सिर्फ पचास प्रतिशत आरक्षण ही लागू होगा। तो ये आपके आने वाले upcoming vacancy है। तो ये सभी अपडेट आप लोगों को जानना जो है बेहद ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और इसको लेकर अगर किसी भी स्टूडेंट के मन में कोई भी डाउट्स हो, कुछ भी क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो आप जो है कमेंट कर सकते हैं और आप सभी के कमेंट का मैं रिप्लाई जो है अवश्य करूँगा। तो प्लीज़ जितना हो सके जो है कमेंट कीजिए ताकि आप सभी के कमेंट का मैं रिप्लाई कर सकूँ। तो प्लीज़ अगर वीडियोस आप लोगों को अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करके रख लीजिए ताकि जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूँ आप लोगों को जानकारी जो है सबसे पहले मिल सके। तो आप लोगों से यही रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि वीडियोस को जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक जो है शेयर कीजिए ताकि बाकी स्टूडेंट को भी गवर्नमेंट जॉब वैकेंसीज़ के बारे में जो है जानकारी मिल सके। सो थैंक यू. कोई डाउट्स हो तो क्वेश्चन ज़रूर करना। धन्यवाद आपका।